कहते हैं यमराज से लड़कर सावित्री ने अपने पति के प्राण वापस ले लिए थे, लेकिन आज जो सच्ची कहानी हम आपको बताने जा रहे हैं उसे सुनकर ये कहावत अब सिर्फ किताबी बात नजर आती है, क्योंकि यहाँ तो पत्नी ही साक्षात यमराज बन गई। वो पति के साथ रहती रही, उसके साथ पत्नी होने का नाटक भी करती रही, लेकिन उसके दिमाग में ऐसी खूनी साजिश पनप रही थी कि जिसका पता साथ रह रहे पति को भी नहीं चल सका। देश में पिछले कुछ दिनों में ऐसी घटनाएं सामने आई हैं जिन्होंने प्यार के रिश्तों को ही शर्मसार किया है। आदाब, नमस्कार, आप देख रहे हैं क्राइम अलर्ट और मैं हूं आपके साथ आयशा अहमद। उत्तर प्रदेश का कानपुर शिवली रोड का कल्याण इलाका, जहां ऋषभ और सपना रहते थे। दो साल पहले सपना की शादी ऋषभ के साथ हुई थी, लेकिन वो शादी के बाद से ही ऋषभ को पसंद नहीं किया करती थी। अपने माता पिता के दबाव में सपना ने ऋषभ से शादी की थी, जबकि उसका अपने क्लासमेट राजकुमार उर्फ राजू से अफेयर चल रहा था। वो शादी के बाद से ही अपने पति से छुटकारा पाना चाहती थी और सही वक्त का इंतजार कर रही थी। वो चाहती थी कि पति की सारी प्रॉपर्टी हड़प कर वो अपने बॉयफ्रेंड के साथ एक नई जिंदगी की शुरुआत करे और इसी साजिश के तहत सपना ने 27 नवंबर 2022 को अपने बॉयफ्रेंड राजू को अपने पति के मर्डर के लिए तीन लाख रुपए की सुपारी दे दी। राजू का पास के ही एक मार्केट में ग्लास का काम था। उसने अपने एक दोस्त की मदद से उसी रात सपना के पति ऋषभ पर जानलेवा हमला करवा दिया। सपना और ऋषभ एक शादी से लौट रहे थे जिस वक्त उन पर यह हमला हुआ। हमले में ऋषभ बुरी तरह से घायल हो गया, लेकिन सपना के प्लान के मुताबिक उसकी मौत नहीं हो सकी और कुछ दिन के इलाज के बाद ऋषभ वापस अपने घर हॉस्पिटल से वापस लौट आया। ऋषभ के घर जिंदा लौटने के बाद अब सपना बेहद परेशान थी। सुपारी देने के बावजूद वो जिंदा था और अब वो उसे और ज्यादा दिन जिंदा नहीं देखना चाहती थी। वो ऋषभ के सामने अच्छी पत्नी का होने का नाटक करती रही। वो उसे खाना देती, दवाइयाँ देती, उसकी सेवा करती थी। ऋषभ को कभी भी सपना पर शक ही नहीं हुआ। सपना ने पास के ही एक मेडिकल शॉप वाले से मिलकर ऋषभ को अब ऐसी दवाइयाँ देनी शुरू की जिससे उसका ब्लड शुगर काफी ज्यादा बढ़ने लगा। इसके अलावा उसने ऋषभ को दवाइयों की ओवरडोज भी देनी शुरू कर दी, जिससे उसकी तबीयत अचानक काफी ज्यादा बिगड़ने लगी और उसे अस्पताल में भी भर्ती कराना पड़ गया। वो दो दिन तक उसका वहां इलाज चलता रहा। मल्टी ऑर्गन फेलियर की वजह से ऋषभ की आखिरकार मौत हो गई। सपना का प्लान पूरा हो चुका था। वो जो खूनी खेल खेल रही थी वो तकरीबन पूरा होने वाला था। वो बेहद खुश थी, नए नए सपने देख रही थी, लेकिन सपना की ये खुशी ज्यादा दिन तक नहीं टिक सकी। ऋषभ पर जब हमला हुआ था तो ऋषभ इसकी शिकायत पुलिस में कर चुका था। पुलिस छानबीन में लगी हुई थी और इसी से सामने आया था सपना का खौफनाक चेहरा। घटनास्थल के जब फोन ट्रेस किए गए थे तो वहां से सपना के नंबर पर कई बार फोन हुए थे। कॉल डिटेल निकाली गई तो पता चला कि राजकुमार गुप्ता के नाम से एक शख्स ने कई बार सपना को फोन किया और मैसेज भी किए। मैसेज से भी ये बात पता चली कि जब उस हमले में ऋषभ बच गया तो सपना ने दवाई कम ओवरडोज ज्यादा देकर अपने पति को मार डाला, जिसके बाद पुलिस ने सपना, उसके प्रेमी और मेडिकल स्टोर संचालक को गिरफ्तार कर लिया। इसके अलावा सपना का एक और बेहद खतरनाक कारनामा सामने आया। कुछ समय पहले ही सपना के ससुर की भी मौत हो चुकी थी, जिसे नेचुरल डेथ माना गया था। अपने ससुर को भी सपना ने ही मौत के घाट उतारा था। सपना ने अपने ससुर को भी दवाई की ओवरडोज देकर ही मार डाला था और किसी को भी इस बात पर शक नहीं हुआ। यहाँ तक कि ऋषभ भी अपनी पत्नी पर शक नहीं कर पाया। सपना ने पूछताछ के दौरान बताया कि एक क्राइम शो को देखकर उसे इस तरह दवाई की ओवरडोज देकर कत्ल करने की तरकीब मिली थी। वो कई दिनों तक क्राइम शो देखती रही और फिर उसे दवाई की ओवरडोज वाला तरीका सबसे बेहतर लगा था। इस तरीके से पहले उसने अपने ससुर को मौत दी और फिर अपने पति को भी हमेशा हमेशा के लिए मौत की नींद सुला दिया। फिलहाल सपना और उसका बॉयफ्रेंड को अब गिरफ्तार कर जेल भेजा जा चुका है।